नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Amit Technologies में। दोस्तों, आपका होस्ट और दोस्त Amit Goyal आपका स्वागत करता है। दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं, आज का important topic agile reporting techniques, जो कि हम पार्ट वन बना रहे हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट श्रृंखला रहेगी दोस्तों आप सबके लिए। जो भी scrum में काम कर रहे हैं, agile में काम कर रहे हैं, हर किसी को पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी Reports होती हैं, कैसे बनती हैं, क्या उसका यूज़ है। बिना कारण हमको कुछ नहीं बनाना है दोस्तों। हमको ज़बरदस्ती दिखाने के लिए कि सिर्फ हम Reporting बना रहे हैं वो हमको कोई मतलब नहीं है। हमको ये पता होना चाहिए किस टाइम पे कौन सी रिपोर्ट जानी चाहिए और हमारे लिए कौन सी रिपोर्ट यूज़फुल होती है। तो आपने अगर मेरा एस्टिमेशन टेक्निक्स का वीडियो या स्टार्ट करा है Playlist देखना, तो प्लीज़ अगर नहीं देखा तो जाइए देखिए, जिसमें हम डिटेल में जा रहे हैं हर एक चीज़ के कि भाई productbacklog को कैसे टी शर्ट साइजिंग करते हैं, sprintbacklog को कैसे स्टोरी पॉइंटिंग करते हैं, वो सारी चीज़ हम देख रहे हैं एक एक करके एक एक वीडियो में। अभी दूसरा श्रृंखला, ये जो Reporting की श्रृंखला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि बार-बार मेरे को पूछा जाता है कि भाई, आप बताइए कि कैसे ये burn down chart, burn up chart. हम लोग सिर्फ बज़वर्ड पे जाते हैं, हमको ये देखना चाहिए कि हमारा क्या मतलब एम है Reporting करने के लिए। तो हम ये जो श्रृंखला करेंगे इसमें हम सेरेमनी वाइज Reporting करेंगे दोस्तों, कौन कौन सी सेरेमनी हम कवर कर रहे हैं किस रिपोर्ट में, ना कि बैकलॉग वाइज। तो इसमें हमको ये पता चलेगा कि कौन कौन सी, जैसे Refinement और प्लानिंग के टाइम कौन सी Reporting होनी चाहिए, आ, मेरी खुद की रिपोर्ट कौन सी होनी चाहिए। तो हमारा आज का जो एजेंडा रहेगा दोस्तों वो इस टाइप से रहेगा कि Reports पहली बात तो क्या है, जैसे कि मैंने हमने बात भी की, Reporting क्यों ज़रूरी है, क्या सेरेमनी वाइज कैसे Reporting होगी, मैं कैसे अपनी पहली रिपोर्ट बनाऊंगा, जिसको मैं बार-बार जिक्र करता आया हूँ आप सबसे पर्सनली भी, आपसे यूट्यूब वीडियोस में भी, कि मैं खुद एक एज ए scrum मास्टर पहले जब था तो मैं एक रिपोर्ट बना के रखता था जो कि मेरे लिए हैंडी होती थी और मेरे लिए यूज़फुल होती थी, जिससे मुझे पूरी ट्रैकिंग करना ईजी हो जाता था। अ, उसको मैं यूज़ करूँगा लेकिन कुछ Filters के द्वारा, क्योंकि आप अगर आप, अ, हम JIRA में जाके प्रैक्टिकली देखेंगे कारण क्या है Filters का यूज़ करने का। और फिर उसके बाद sprint स्टार्ट Reporting जो मैंने ब-, बताया बार बार कि ईमेल जो होता है वो ईमेल जब जाता है तो तब पता चलता है कि हाँ sprint स्टार्ट हो रहा है, एक ऑफिशियली एक ईमेल जाएगा, वो हम बताएंगे कि कैसे ईमेल, ईमेल लिखना चाहिए। capacity velocity प्लानिंग हम, अ, ये My Own Report में भी हम लगभग कर लेते हैं, बट फिर भी मैं आपको प-, पूरी तरह से दिखाऊंगा कि velocity कैसे दिखते हैं, क्या कहाँ देखते हैं, वो आपके लिए बहुत ईजी कर देगा चीज़ों को। Burn down chart, burn up chart को मैं और थोड़ा सिंप्लीफाइड वे में लाया हूँ। Sprint progress reporting, sprint work remaining reporting, ये होता है बर्न डाउन बर्न अप। आप अगर सिर्फ बर्न डाउन कोई बोल दे बर्न अप, उससे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है आपको। आपको जो समझ में आ रहा है बस वही अपने को ध्यान रखना है दोस्तों। तो Reports जैसे कि मैंने बोला बहुत एसेंशियल है और Reporting, अ, जहाँ ज़रूरत है बस वहीं करनी है दोस्तों। हमेशा हमको स-, ये नहीं दिखाना है कि ये वाली Reporting हमने इसलिए की है इसलिए की है। अभी हम जो ये रिपोर्ट बनाते हैं, my first report जिसको मैं बोल रहा हूँ, और, और ये जो करता है सेशन कवर्स करता है Refinement और प्लानिंग।
अगर आप इसका समझदारी से यूज़ करेंगे तो। लेकिन उसके पहले भी दोस्तों कुछ चीज़ आती है जो कि आता है productbacklog, जो कि पीओ बना के हमको देता है। सबसे पहली चीज़ जिसके बारे में हमको पूरा ट्रैक रखना चाहिए, जो भी बैकलॉग आइटम्स आए हैं, पचास सौ हज़ार जो भी आए हैं, वो सारा एक जगह एक्सेल में पड़ा होना चाहिए। और उसमें से हम कौन-कौन से sprint में करते जा रहे हैं वो भी, क्योंकि इत-, मान लीजिए आप दस एक, दस एक आइटम आए तो आपको समझ में आता है, आप मेंटेन कर पाओगे। लेकिन अगर आप मान लो कि पाँच, पचास, पाँच सौ, हज़ार, अ, ऐसे आइटम्स आ रहे हैं तो आप कैसे ट्रैक करोगे। तो आपको ये एक रिपोर्ट जो है माय फर्स्ट रिपोर्ट या My Own Report, हम इसको प्रैक्टिकली चल के jira में देखते हैं कैसे करेंगे आप। तो, अ, चलिए दोस्तों jira में जाते हैं। मैं, अ, एक सबसे पहले आप कहाँ जाते हैं, सबसे पहले आपकी चीज़ जो आती है, आपको मैंने हमेशा सिखाया है, आप समझ-, समझिए उस चीज़ को, बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रोडक्ट ओनर क्या दे रहा है। सबसे पहले प्रोडक्ट ओनर दे रहा है productbacklog, जो ये हमको प्रोडक्ट की तरफ से आता है, that is called product backlog. अभी हमने sprint नहीं क्रिएट किया, कुछ नहीं किया है अभी तक, हम खाली सिर्फ प्रोडक्ट ओनर के ब-, दम पे यहाँ पे बैठे हैं और उससे हमने productbacklog मांगा है जो कि उसने बन, बना के दिया है। अब इसमें आइटम्स अगर इतने हैं तो हमको ये ग्यारह आइटम्स जो दिख रहे हैं आपको, ग्यारह इश्यूज, जिसमें बग भी है, आ, task भी है, ये सारा इंक्लूड करके ये ग्यारह आइटम्स है। ये हो सकता है ज़्यादा हो, तो हमको हमेशा ये देखना है कि कभी भी प्रोडक्ट ओनर जब भी गलती से कुछ आइटम्स ऐड कर रहा है, अपडेट कर रहा है, वो सारी चीज़ें अगर यहाँ पर दिख रही है और आपके एक्सेल से मैच नहीं कर रही है तो आपको उससे question करना है। तो एक्सेल तक पहुँचना कैसे है? एक्सेल तक पहुँचने का एक तरीका है Filters. तो हमको दोस्तों ये, अ, बहुत बड़ी फैसिलिटी दी गई है, आप चाहे वो फ़िल्टर अपने, अ, काम के लिए यूज़ करें, आप चाहे वो Filters को कॉन्फ्लुएंस में इंटीग्रेट करके यूज़ करना है करें, आप चाहे वो Filters बना के उसको एक्सपोर्ट कर लें अपनी एक्सेल में, वो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक और चीज़ देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक Filters, वो भी मैं इस Reporting के साथ साथ आपको दिखा रहा हूँ। तो जो जो चीज़ें कवर होती जाएंगी वो सारी करते जाऊँगा, जिससे आपको एक भी चीज़ में तकलीफ ना हो और बना के प्रैक्टिकली करते भी जाएंगे। तो ये जो बैकलॉग आइटम है इसको मैं डायरेक्टली, यहाँ कोई फैसिलिटी नहीं है आप इसको एक्सपोर्ट कर पाएँ, तो इसके लिए हो सकता है कि आपके जो मेन, अ, jira टूल है वहाँ पे फैसिलिटी हो, लेकिन अगर नहीं होती है, मान लीजिए आपको चाहिए कि आप सीखना चाहते हैं Filters, तो आपको क्या करना है, आपको जाना है और एक फ़िल्टर क्रिएट करना है। तो फ़िल्टर कैसे क्रिएट करना है, Filters में जाइए, आपके यहाँ ऑप्शन होंगे, उसमें व्यू ऑल इश्यूज़ कर लीजिए, कौन-कौन से इश्यूज़ हैं, यहाँ पर कुछ नहीं दिखेगा, तो आपको जाइए सबसे पहले व्यू ऑल Filters. तो Filters आपने क्या-क्या बनाए हैं वो देख लीजिए, नहीं है आपका नया फ़िल्टर बनाना है तो एकदम फ्रेश क्रिएट अ फ़िल्टर कर दीजिए। अभी दोस्तों इसमें ना Filters, अ, ज-, jira ने क्या किया है, jira ने आपको दिया है एक लैंग्वेज जिसका नाम है jira क्वेरी लैंग्वेज दोस्तों। तो jira क्वेरी लैंग्वेज जो है वो, वो एकदम सिमिलर टू आप समझ सकते हैं एसक्यूएल, मतलब अपना स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज जैसी हो गई, जहाँ पे आपको सिलेक्ट अपडेट कमांड्स आपको सब आते हैं।
तो अब jira ने क्या किया, इसमें थोड़ा सा रैपर बनाया, उसके ऊपर कुछ काम किया और क्या किया, jira क्वेरी लैंग्वेज बना दी, जहाँ पे आपके जो भी कॉलम्स हैं कि summary, assignee, reporter, status, resolution, project, ये वो जितने भी दिख रहे हैं वो सारे आपको यहाँ पर दे दिए हैं कि आप जब भी टाइप करने जाएंगे वहाँ पर आपको मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए कि मैं सबसे पहले बात तो यहाँ पर हमारे ज़माने भर का चीज़ आ गया, भले ही वो रिटेल प्रोजेक्ट में है कि नहीं है, बट वो यहाँ पर आ गया। तो मुझे क्या करूँगा, सबसे पहले एक फ़िल्टर बोलूँगा। फ़िल्टर मतलब होता ही क्या है, फ़िल्टर मतलब छांटना। हम छांट रहे हैं हमको जो चाहिए, ठीक है। फिल्ट्रेशन करना, लोगों को कम करना, फिल्ट्रेशन करना, ये बोलते हैं हम, राइट। तो ये प्रोजेक्ट हमारा सबसे पहले कौन सा प्रोजेक्ट है, हमने ये कौन से प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, दैट इज़ रिटेल प्रोजेक्ट। तो हमने वहाँ पर डाल दिया project is equals to retail. अभी आप जब सर्च करेंगे तो आपको सिर्फ रिटेल प्रोजेक्ट के आइटम्स यहाँ पर दिखने लगेंगे, ठीक है। अब आपको चाहिए कि मेरे को जो चाहिए, मेरे जो आपने देखा होगा कि आपने जब काम, आपने प्रोडक्ट ओनर ने काम दिया तो आपके पास जो भी काम आया वो टू डू लिस्ट में है। अभी तक आपने उसको इन प्रोग्रेस किया ना डन किया, राइट, क्योंकि इसमें काम चालू नहीं किया। तो आप क्या एक और चीज़ से सर्च कर सकते हो यहाँ पर, स्टेटस। तो स्टेटस क्या होना, क्या होना चाहिए, टू डू। तो मेरा जो स्टेटस है टू डू है, मैं उस पर सर्च करूँगा। मेरे आइटम्स देखो 50 से 20 हो गए। अब मेरे टू डू आइटम्स जो हैं उस पर मैं ढूंढने वाला हूँ। क्या ढूंढने वाला हूँ, इशू टाइप। जो भी इशू टाइप हमारे पास आए हैं फ्रॉम प्रोडक्ट ओनर, हम जानते हैं, तो उसको बोल देते हैं इशू टाइप इन। अभी आप क्या बोल सकते हैं, story. मेरे पास story आ सकती है। एंड एंड नहीं लगाएंगे तो ये देखिए क्रॉस आ जाएगा यहाँ पर। हमको ये पूरी तरह से बताता रहता है कि भाई तुम क्या गलती कर रहे हो। तो इशू टाइप इन में आपको क्या चाहिए, आपकी story हो सकती है इशू टाइप में, एक हर चीज़ में वो बताएगा तुम गलती कर रहे हो। story हो सकती है या फिर हो सकता है कि बग हो सकता है, अब था उसमें मेरे बैकलॉग में, और क्या था, task था। तो ये सारी चीज़ें आपने अपनी उसमें डाल दी। अब आप इस पर फिल्टर लगाओगे तो आपके 11 आइटम आने चाहिए। तो नहीं आए, कहाँ गलती कर दी, यहाँ पर गलती, ये देखो ये लाल कर दिया, अभी ग्रीन कर दिया, अभी ग्रीन कर दिया मतलब आप खुश हो जाओ कि हाँ भाई चलेगा भाई, चल गया। तो ये ग्यारह, ग्यारह आइटम जो हैं ये आपके आ गए फिल्टर्स में। अब इसका क्या कर सकते हो आप, एक और चीज़ कर सकते हो आपके लिए बहुत यूज़फुल, कि इसको सेव एज कर लो किसी नाम से। इसको कर लो माय ओन, जैसे मैंने बोला रिपोर्ट फॉर रिटेल प्रोजेक्ट, जिससे हमको पता रहे कि भाई रिटेल के लिए ये वाला फिल्टर है, ये वाला फिल्टर है हमारे पास, है ना। तो यहाँ पर एक बना लो filter my own report for retail project. अभी इसको आप डाल दो अपने एक्सेल में, आपका ये, ये बन गया। एक तो आप ये पहली बात तो फिल्टर आपका एक बन गया, यहाँ पर आपको दिख जाएगा। जब आप उस पर जाओगे क्लिक करोगे तो ये आपका फिल्टर अपने आप आ जाएगा। दूसरा है कि आप इसको एक्सेल में ही मेंटेन कर लो। तो ये क्या करेगा कि यहाँ पर जाके अलाउ कर दिया, अभी आपने एक्सेल डेस्कटॉप में डाल दिया, यहाँ पर नीचे आपको जाके कुछ ना कुछ जाके सेव हो जाएगा जो कि आपका प्रोजेक्ट है।
जो कि jira, जितने भी jira होंगे वो आप यहाँ पर आपके jira में आके सेव हो गए, एक्सेलएस में आके सेव हो गए। इसको ओपन कर लीजिए और मैं आपको एक और फ़ायदा बताता हूँ इसका। जब ये ओपन हो जाएगा तो इसमें देखेंगे अबाउट और you your JIRA issues, यहाँ पर देखिए आपके सारे jira इशू लिस्ट हो गए। अब आपने ये दो तरीके से यूज़ कर, इसको कंटिन्यूस यूज़ कर सकते हैं इस फाइल को। इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर आप लिख दीजिए, लिख दीजिए आपको ज़रूरी चीज़ sprint. तो आपने कौन कौन से आइटम्स मान लीजिए कि आपने रिफाइनमेंट किया उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट लिस्ट में, तो आप क्या करोगे, आप वापस चले जाओ अपने प्रोजेक्ट में, रिटेल प्रोजेक्ट में, उसके बाद अपने बैकलॉग में जाइए। बैकलॉग में जाने के बाद अब आप क्या कर रहे हो, बैकलॉग में से कुछ आइटम्स आपने मान लीजिए रिफाइन कर लीजिए। रिफाइन कर लिए, कर लिया मतलब आप क्या कर सकते हैं, क्री-, जी, jira क्रिएट, sprint क्रिएट कर दीजिए और उसमें जो जो आइटम्स को आपने story पॉइंट दिया है रिफाइनमेंट के टाइम उसको उठा के आप अपने इसमें डाल दो, है ना। तो आपका ये जो आइटम्स हो गए वो अपन कैसे मैं उस एक्सेल शीट में मेंटेन करूँगा मैं आपको बताता हूँ। ये जो आइटम्स आपने story पॉइंट दिए थे, ये पांच आइटम्स आपने रिफाइनमेंट कर दिया। रिफाइनमेंट के लिए बाद आपने ये पांच आइटम जैसे 45, 46, 47, 48, 54, तो इनको, इन पांचों आइटम्स को आपने यहाँ पर लिस्ट कर देना है कि मैंने भैया इसको sprint 1 में डाल दिया। तो 45 1, 46 1, 47 1, 48 1, तो ये आपका दिख, दिख गया आपको क्लियरली आपकी फाइल में, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो jira भी नहीं ओपन किया तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अभी आप एक और चीज़ करिए, आपका प्लानिंग सेशन चालू हो गया मान लीजिए, तो प्लानिंग सेशन में आपको क्या करना है, आपको एक और इसी पर्टिकुलर एक्सेल में एक और शीट बनानी है जिसमें आपको नाम लिख देना है बंदों के, कि ये जैसे Amit Goyal, mister B, mister C, mister D, mister E या मिसेज ई, जो भी है। अब आप बता दो भैया, जब प्लानिंग कर रहे हो कि capacity चेक कर रही हूँ मैं या चेक कर रहा हूँ, तो लीव बैलेंस, लीव डेट्स बता दो अपने कि कब कब तुम लीव पे रहोगे इस वीक में या इस sprint के दौरान, और कोई ट्रेनिंग तो नहीं है तुम्हारी, है ना। तो ये सारी चीज़ें बता दो तो मैं यहाँ पर नोट कर लेता हूँ। तो जैसे Amit Goyal को एक दिन बता देगा, अच्छा तो ये एक दिन छुट्टी पे है, बी मिस्टर बी एक दिन छुट्टी पे है इस sprint में, मिस्टर सी की एक दिन की ट्रेनिंग है, मिस्टर डी, अ, दो दिन छुट्टी पे है। तो ये जो हो जाएंगे, ये नंबर ऑफ, अ, डेज जो हो जाएंगे, आप कैलकुलेट करेंगे कि velocity प्लानिंग के टाइम जब आप प्लानिंग सेशन कर रहे हैं तो उसमें आपने ये सब चीज़ें ले ली, आपने डेट्स ले ली है कि कौन कौन कब कब छुट्टी पे, आप चाहो तो एक और चीज़ डाल देना, सिक लीव पे कोई गलती से कोई बीमार हो गया तो बेचारा तो एकदम वो अभी तो नहीं बता पाएगा, लेकिन उस टाइम आप मेंटेन करने के लिए कि भैया एक दिन ये छुट्टी पे था तो इसका बैकअप कौन रहेगा, अगर कोई बैकअप सिक लीव पे चला गया, मिस्टर Amit Goyal चले गए तो डी रहेगा, ई रहेगा, ई एफ रहेगा, कौन रहेगा इस story का बैकअप। जब भी हम बोलते हैं ना कि हर story प्रॉपर ध्यान से सुना करो, तो ये सारी चीज़ें आप इस शीट में रख लीजिए और इसको नाम दे दीजिए, जैसे मैं दे देता हूँ My repo own report. तो दोस्तों ये पहली रिपोर्ट है जो कि आप पूरे sprint में काम आएगी, पूरे रिलीज में काम आएगी आपको, जहाँ पे आप सारी चीज़ें मेंटेन कर सकते हो, क्योंकि कुछ भी अपडेट होता है, अगर यहाँ पर jira में मान लीजिए कि उठा के कोई प्रोडक्ट ओनर ने कुछ अपडेट कर दिया, मान लो और बैकलॉग डाल दिए, तो वो सारी चीज़ें भी वहाँ पर उसी शीट में आप मेंटेन करते जाइए, जिससे आपको क्लियरली पता रहे कि भाई क्या हो रहा है जीवन में। तो ये थी My Own Report जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हमने Filters भी सीखा, कैसे Filters लगाते हैं, क्रिएट sprint भी दबा के देख लिया हमने, बैकलॉग में कौन कौन से आइटम सब करके देख लिया। तो ये, ये अब हम अगले जो उसमें जाएंगे जिसमें हम ये देखेंगे sprint स्टार्ट करने के पहले मेल जो जाता है वो कैसा जाता है। तो ये हमारा पार्ट वन था दोस्तों, आप बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपने मेरा एस्टिमेशन टेक्निक नहीं देखा तो देखिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज़ और इतना डिटेल में बताने वाला शायद ही आपको कोई मिलेगा। तो यूज़ मी दोस्तों, ये सब वीडियोस को यूज़ करें और अपने दोस्तों जो चा-, समझना चाहते हैं कि Reports क्या होती हैं, एस्टिमेशन टेक्निक्स क्या होती है, सबको आप ये बताइए और मेरे वीडियो को भी शेयर करिए अगर आपको अच्छा लगता है तो। अ, और मैं ये भी बताऊंगा कि दोस्तों फ़िल्टर जो हमने बनाया था My Own Report फिल्टर, ये जो फ़िल्टर है ये आप कॉन्फ्लुएंस में भी इंटीग्रेट कर सकते हैं, आप कहीं से भी यूज़ कर सकते हैं। और आपको ये, अ, ऐसे आप Filters किसी के नाम से ही बना सकते हैं। मान लीजिए कि आपने किसी को, अ, किसी के नाम के फ़िल्टर बनाने हैं, डैशबोर्ड बनाने हैं, Filters बना के देखना है, तो अलग से किसी को, अ, ट्रैक करना है, तो यहाँ पर डाल दीजिए असाइनी एंड असाइनी, जो भी आप डालेंगे, जो भी कीवर्ड्स हैं वो सब यहाँ पर मिल जाएंगे आप, assignee is equal to something. तो आपको उसका भी फिल्टर अलग से बना के रख लेंगे, तो जो भी वो चल रहा है वो ट्रैक, ट्रैक है कि नहीं वो आपको क्लियरली पता चल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों होपफुली आपको समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। कीप लर्निंग कीप ग्रोइंग दोस्तों, ऐसे ही प्यार देते रहिए। और मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं आप, जहाँ पे Amit डॉट Technologies के नाम से मैंने एक इंस्टा आईडी बनाई है। बाकी आप लिंक्डइन, यूट्यूब, फेसबुक पे तो आप मेरे को फॉलो कर ही रहे हैं, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कीप लर्निंग कीप ग्रोइंग दोस्तों। थैंक यू दोस्तों।